दोस्तों, कौन कहता है हिम्मत पस्त होती है? बात सही है, एक महत्वपूर्ण पोस्ट दिखाऊँगा, लेकिन उससे पहले एक महत्वपूर्ण चीज़ दिखाने वाला हूँ आपको। एक बार पुनः EPS95 pensioner जो है अपनी आंदोलन शुरू करने वाले हैं। बड़ी खबर दे रहा हूँ आप सभी के साथ। ये काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो है, काफ़ी महत्वपूर्ण वीडियो है सभी के लिए। सबसे पहले दोस्तों आप ये लेटर देखिए, EPS95 की तरफ से है, नेशनल इलेक्शन कमेटी की तरफ से। ये काफ़ी महत्वपूर्ण इन्फॉर्मेशन मैं आपके साथ साझा कर रहा हूँ। वहाँ पर स्टेट वाइज देख सकते हैं, chain hunger strike programme unbroken from इकतीस फ्रॉम तीस एक दो हज़ार चौबीस से, लोकेशन जंतर मंतर न्यू दिल्ली। यानी तीस तारीख से जो है शुरू हो रहा है कार्यक्रम फिर से EPS95 pensioners का एक बार फिर से आप कह सकते हो धमाका। और इस बार ये धमाका रुकने वाला नहीं है जब तक उनकी मांगें पूरी ना हो जाए। सरकार को निश्चित तौर पर इनकी मांगों को ध्यान देनी पड़ेगी, क्योंकि ये जो पेंशनर्स हैं इनकी एज काफ़ी है, ये काफ़ी बुजुर्ग लोग हैं। आपको इस वीडियो में आगे बताऊंगा, कुछ कुछ एक महत्वपूर्ण पोस्ट भी पढ़ाने वाला हूँ, दुख सुनाने वाला हूँ, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो यहाँ पर महत्वपूर्ण बात यह है कि तीस एक को उत्तराखंड का कार्यक्रम है, यानी चैन हंगर स्ट्राइक का। उसके बाद इकतीस को है पंजाब एवं हिमाचल प्रदेश है, उसके बाद एक को है उत्तर प्रदेश है, उसके बाद दो को हरियाणा, फिर तीन को न्यू दिल्ली, दिल्ली है, राजस्थान है, मध्य प्रदेश है, महाराष्ट्र है। इसी प्रकार आप देख सकते हैं डिटेल है, डेट है नौ आठ सात छः दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस तक बाईस तक का ये पूरा एक का प्रोग्राम देख पा रहे हैं कि बाईस फरवरी तक कंटिन्यूसली जो कार्यक्रम है वो चलने वाला है। अट्ठारह तारीख को आप देख पा रहे हैं गोवा है, अंडमान एंड निकोबार है, Uttarakhand and beyond of in the this order from तेईस दो दो हज़ार चौबीस से। इसके बाद क्या होगा, इसके बाद जो है मतलब बाईस तारीख के बाद से फिर से शुरू हो जाएगा यही ऑर्डर, यानी तेईस तारीख से जो है आपका उत्तराखंड फिर से शुरू हो जाएगा। उसके बाद फिर से वो जो पूरा ऊपर का सर्किल है वो सर्किल फॉलो होने लगेगा। मतलब बाईस तारीख तक का ये प्रोग्राम है और ये national hunger sorry chain hunger strike का कार्यक्रम है EPS95 pensioners के लिए। अब हम बात करेंगे पोस्ट के ऊपर, जो पोस्ट के बारे में आपसे बात कर रहा था कि कौन कहता है हमारी हिम्मत पस्त हो गई है, न्यूनतम पेंशन वालों का फिर दिल्ली में चलो आंदोलन, बेचारे लगे हुए हैं कब पर कब तक इसका पता किसी को नहीं है। सरकार की ओर से लगातार सिवाय आश्वासन देने के सिवाय कुछ नहीं किया गया है। अभी तक हाल हाल श्रम मंत्री जी ने महाराष्ट्र दौरे के दौरान कहा है एक आध माह तक आंदोलनकारी पेंशनर्स थोड़ा ठहर जाएं, लगता है उसी हिसाब से एनएससी ने पुनः आंदोलन की घोषणा की है। पर higherpension वाले कहां पर कितना लगे हुए हैं, एक दो प्रकरण को छोड़ दे तो हाई कोर्ट दिल्ली के स्तर पर ठीक से पता नहीं है। सीबीटी EPFO द्वारा इकतीस पाँच दो हज़ार चौबीस तक नियोजकों द्वारा वैलिडेशन की मियाद बढ़ाने बढ़ाए जाने को लेकर कोई पेंशनर्स संगठन विरोध कर सकेगा, कागजी ही सही कुछ तो मुझे तो ऐसा नहीं लगता है। कम से जिन दावेदारों की जॉइंट ऑप्शन की वैलिडेशन इकतीस बारह दो हज़ार तेईस तक पूरी हो चुकी है उनके प्रकरण का निराकरण तो किया ही जा सकता था। क्या मजबूरी हो सकती थी EPFO के लिए? क्या लोगों को निरंतर स्वर्ग रोहन करते देखते रहना चाहिए। किससे उम्मीद करें कि वो कोई सार्थक आवाज़ लगा सके। शुक्रिया कहना चाहिए एनएससी के सेनापति कमांडर अशोक राव जी का, जो कि जी का कि वो higherpension चाहने वाले का भी ख्याल रखे हुए हैं। तो निश्चित तौर पे यह बात तो आपको माननी पड़ेगी। जो कमांडर अशोक राव जी जी हैं वो उनका आपने कई काफ़ी मतलब देखा होगा कि काफ़ी स्ट्रगल किया है, काफ़ी स्ट्रगल कर रहे हैं। हर कई वीडियोज़ में आपने देखा होगा जो है कि उनका हौसला जो है वो लगातार बरकरार है। ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है कि एक लीडर जो है बुजुर्गों के लिए अपना सर्वस्व न्यौछावर करके प्रयासरत है। तो ये अपने आप में बड़ी बात है और बहुत ही अच्छी बात है। ज़िंदगी का एक उद्देश्य है जो कि बुजुर्गों की सेवा, ये अपने आप में बहुत ही बहुत कुछ दर्शाता है। एक व्यक्ति के व्यक्तित्व के बारे में पूरी बात बता देता है। खैर, तो ये एक महत्वपूर्ण पोस्ट था जो कि मैंने आपके साथ साझा किया है। आपके जो भी राय होंगे वो कमेंट में जरूर दीजिएगा। इसको ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करिएगा। अगले वीडियो में फिर मुलाकात करते हैं दोस्तों नई जानकारी के साथ। इस दोस्त को इजाज़त दीजिए, अपना ख्याल रखिए। आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया।